भगवती महापराम्बा जगदम्बा मातेश्वरी के चरणों में बैठ करके हम तुमसे यही प्रार्थना करेंगे, सब बातों को भूलना पर कभी माँ बाप की बात को मत भूलना। माँ बाप की बात, हमारे गांव में कहावत है तो बड़ी विचित्र, पर अच्छी लगे तो स्वीकार करना। हमारे गांव में कहते हैं माता पिता की डांट और गुरु की लात, ये जिसने खा ली उसका बेड़ा पार हो गया। बोलो सीताराम। लेकिन आजकल का उल्टा ही जमाना है, आजकल माँ बाप को नहीं डांटा जाता, उल्टा बच्चे माँ बाप को डांटते हैं, तुम ऐसे करो ऐसे चलो। हाँ ठीक है, समय बदलता जा रहा, पर इतना मत बदलना कि तुम माँ बाप से बड़े हो जाओ। ऐसे बनकर रहना। देखो गुरु के सामने, माँ के सामने, पिता के सामने आप कितने भी बड़े हो जाना, पर इन तीन के सामने बालक बनकर के ही जीना चाहिए। जैसे एक बालक रहता है वैसे ही रहना चाहिए। एक सज्जन हमसे कल पूछ रहे थे, आप इतनी कथा सुनाते हैं, ये बार बार रोज रोज कथा सुनाने से होता क्या महाराज? हमने कहा भैया अब क्या होता ये तो हमें ज्यादा पता नहीं है, क्योंकि हम पढ़े लिखे नहीं हैं, स्कूल के पीछे से पढ़ते रहे तो मास्टरों ने हमें पढ़ाया नहीं ठीक से। इतना जानते हैं कि बार बार कथा सुननी चाहिए, ना जाने कथा का कौन सा शब्द दिल पर चोट कर जाए और प्रभु की भक्ति जाग जाए और परमात्मा की प्राप्ति हो जाए। कोई ठिकाना। अरे वाल्मीकि जी महाराज, उल्टा नाम जपऊ जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समान। उल्टा नाम जप कर करके वाल्मीकि जी ब्रह्म के समान हो गई। कैसे? वन में उपद्रव करते थे, नारद जी आ गए, नारायण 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 नारायण। वाल्मीकि जी बोले रुको, हो गया हो नारायण नारायण तो ठहरो। वाल्मीकि जी बोले भक्त जाने दो, कहाँ जाओगे, पहले ही अपना कमंडल तो देते जाओ। नारद जी बोले हम तो बाबा आदमी है ही क्या हमारे पास, ये बीना है कमंडल है। वाल्मीकि जी बोले बाहर में गया, 100-200 का तो बिका ही जाएगा, यही काम आएगा, ठहरो। अरे बेटा, नारद जी ने कहा एक बात बताओ, हाँ तुम इतना पाप करते हो, क्या भगवान तुम्हें माफ करेगा? बोले वो मरने के बाद देखा जाएगा। कुछ लोग इसलिए भी पाप करते हैं कि मरना तो है ही है, अच्छे से मर जाओ। हमारे एक बहुत बेहतरीन कवि हैं काका हाथरसी जी, वो लिख रहे थे, हम कल बता रहे थे, काका हाथरसी की याद आ जाती है। महाराज जी वो अपनी कविता में लिखते थे, कहें काका कबीराय काम कुछ ऐसा कर जा, कहें काका कबीराय काम कुछ ऐसा कर जा, मरना ही तो है कर्जा लेकर मर जा।
बोले मरना तो है ही है, कर्जा लेकर के मर जाओ। तो कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, मरना तो है ही है, मरना एक दिन मरना ही है, पाप करते रहो, 4 दिन की जिंदगी। एक जन हमें मिले, अरे बोले महाराज आप कहते सीताराम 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 कहो, 4 दिन की जिंदगी है, खेलो खाओ पढ़ो बढ़ो मरो जाओ। हमने कहा तुम्हारी ठट भी बरे है। अरे क्या भगवान ने खेलने खाने के लिए जीवन दिया? ऐसा समय मनुष्य का तन पा करके, सुंदर शरीर पा करके आप खेलने खाने में दिन व्यतीत करते हो। जो तुम कर रहे पर तुम में और पशुओं में अंतर क्या है? तुम्हारे बच्चे होते, पशुओं के भी बच्चे होते, तुम भोजन करते, पशु भी भोजन करते, तुम सोते हो, पशु भी सोते हैं, तुम अपनी भाषा में बात करते, पशु भी अपनी भाषा में बात करते हैं, फिर आप में और पशुओं में अंतर क्या है? माई बाप, केवल इतना अंतर है कि पशु भगवान का भजन नहीं कर सकते, विवेक नहीं लगा सकते, और हम लोग सत्संग सुन करके विवेक जगा करके भगवान की भक्ति और भगवान को पा सकते हैं। और जो ऐसा नहीं कर रहा वो पशु के ही समान है। नारद जी बोले भैया सीताराम गाया करो, कल्याण हो जाएगा। वाल्मीकि जी बोले महाराज हमारे जैसे पापी से ये अच्छा काम भला नहीं होता है। नारद जी बोले भैया एक बात बताओ, आप पाप करते हो, किसको देते हो? चोरी करके, डकैती करके। महाराज घर है, बाल बच्चे हैं, उनको देते हैं। पूछो इसका दुख मिलेगा तो क्या भोगने के लिए भागीदार होंगे? महाराज बहाने मत बनाओ, जब तक हम पूछने जाएंगे तब तक आप भाग नहीं जाओगे। ना ना ना, हम नहीं भागेंगे, हमें बांध दो। नारद जी को बांध दिया। वाल्मीकि जी घर आए, अपने घर वालों से पूछा एक बात बताओ, हम चोरी कर करके तुम्हारे पास रुपया लाते हैं, धर्मपत्नी से कहा चोरी कर करके लाते हैं, बाद में जब इसका हिसाब किताब होगा तो पाप का भाग भी मिलेगा, भोगना भी पड़ेगा, तो क्या तुम हमारा साथ दोगी? पत्नी ने कहा महाराज इस दुनिया में जो जैसा करता है सो पाता है, कोई किसी का भाग नहीं पाता है, अपने अपने भाव से पाता है, जो जैसा करता है वैसा पाता है। महाराज मैं तो धर्म पत्नी हूँ, आप चाहे चोरी करो चाहे डकैती करो, आप तो लाओगे, मेरा काम है घर को संभालना, मैं गृहिणी हूँ, मैं घर को संभालती हूँ, आप चाहे जो करके लाओ हम वही वैसे ही हम अपने घर को चलावेंगे, लेकिन जो करेगा वो भोगेगा। वाल्मीकि जी की आंखें खुल गई, आंखें खुली, वापस आए, धर्मपत्नी से बोले देवी जी आपने ठीक कहा। और वापस आकर के नारद जी के चरणों में साष्टांग दंडवत करके लेट गए।
क्या बात है महाराज, आपने सही कहा था कि धन में तो सब साधन है, साथ है, लेकिन पाप के भाग में कोई साथ नहीं। अब तो आप हमारा कल्याण कर दो, अब तो आप हमारा बेड़ा पार कर दो, वरना महाराज हमारा जीवन व्यर्थ चला जाएगा। आंखों में आंसू भर के रोने लगे। तब श्री नारद जी बोले, भैया परेशान मत हो, राम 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 जपो, राम जी बड़े दयालु हैं और पाप के बाप का नाम है राम। बालू की भींट धुआं को मंदिर, बालू की भींट धुआं को मंदिर, ओछे की प्रीत कबे निवई है। और तुम राम के नाम को जाप करो, फिर पाप के बाप का धूर दई है। तुम राम के नाम को जाप करो, फिर पाप के बाप का धूर दई है। आप तो सीताराम सीताराम कहो, पाप के बाप को धूर दी है। वाल्मीकि जी बोले, महाराज हमसे ये जो आप नाम ले रहे ये भी नहीं लिया जा रहा, इतने पापी हैं, ये आप नाम ले रहे, हमें नींद आ रही। और कई लोगों को ऐसा होता है, भगवान की कथा में ऐसी गजब की नींद आती। हाँ, भगवान की कथा सुनने बैठे ऐसी नींद आएगी जैसे 6 महीने से सोई ना हो गए। बोलो सीताराम। तो वाल्मीकि जी हाथ जोड़कर नारद जी से कहते हैं, महाराज आप कह रहे हैं राम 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 राम, जो नाम आप ले रहे हम नहीं ले पा रहे। तो नारद जी बोले कौन सा नाम आ रहा? बोले हमसे तो महाराज मरा आ रहा। नारद जी बोले वही लो, मरा में ही कल्याण हो जाएगा। नारद जी बोले महाराज कहीं मरा में? नारद जी ने कहा वही लो। तो वाल्मीकि जी कहते हैं महाराज क्या मरा नाम में कल्याण हो जाएगा? एक बात बोले, खेत पड़े को जामी है उल्टो सीधो बीज, तुलसी मेरे राम को रीझ भजो या खीज, और खेत पड़े को जामी है उल्टो सीधो बीज। बाबा तुलसीदास जी कहते भैया खेत में चना का दाना, गेहूं का दाना चाहे उल्टा गिरे, चाहे सीधा गिरे, चाहे टेढ़ा गिरे, चाहे तिरछा गिरे, पानी और खाद लगने पर वो जम ही जाता है। उसी प्रकार भगवान का नाम चाहे धोखे से लो, चाहे जानबूझ के लो, या कोई जबरदस्ती ले, भगवान का नाम कल्याण कर ही देता है। बोलो सीताराम। गोस्वामी तुलसीदास जी ने इस बात की पुष्टि की। भाई को भाई अनख आलस, नाम जपत मंगल दिस दस। एहा भाई को भाई अनख आलस, नाम जपत मंगल निसि दस। एहा कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमर नर उतरही पारा। श्री राम श्री राम जय राम
जय जय राम, श्री राम जय राम जय जय राम।
आहा हा भैया, राम जी का नाम चाहे प्रेम से लो, चाहे भाव से लो, चाहे कुभाव से लो, ऐसे समझो। आगी जानते हो? आगी, आगी में हाथ धोखे से डालो या जानबूझ के डालो, आगी का काम क्या है? बोलो, क्या काम है? जलाना। अच्छा, जहर, पॉइजन, पॉइजन धोखे से खाओ, जानबूझ के खाओ, या कोई खाना में मिला दे, या कोई मुंह पकड़ के जबरदस्ती जहर पिला दे, जहर का काम क्या है? बोला, मारना। उसी प्रकार भगवती का नाम, गुरुदेव का नाम, राम जी का नाम, चाहे जानबूझ के लो, धोखे से लो या जबरदस्ती लो, भगवान के नाम का काम है तारना, ये तार करके ही छोड़ेगा।